नूपुर के बाल इतने लंबे थे कि उसकी चोटी घुटनों से नीचे लटकती थी। बारहवीं की परीक्षा में टॉप किया तो उसके पिता मनदीप ने उसे उसकी पसंद की शॉपिंग कराने के लिए कहा। नूपुर ने कहा,
पापा, मुझे आप बाज़ार लेकर चल रहे हो ना? अपना वायदा याद है या भूल गए?
अरे नहीं बेटा, ऐसे कैसे भूल जाऊँगा भला। मेरी बेटी ने मेरा सिर गर्व से ऊँचा किया है तो क्या मैं तुम्हारी छोटी सी ख्वाहिश भी पूरी नहीं कर सकता, है? चलो जल्दी बाहर आ जाओ, तब तक मैं बाइक निकालता हूँ।
नूपुर बाइक पर बैठ गई। तभी उसकी माँ नर्मदा चिल्लाई,
अरे नूपुर, अपनी चोटी तो ऊपर कर ले, कहीं बाइक के पहिए में आ गई तो गंजी हो जाएगी। ये लड़की भी ना, मेरी एक भी नहीं सुनती, चली गई ना चोटी को लटकाए। किसी दिन ये चोटी इसके लिए मुसीबत बन जाएगी। कितनी बार कहा है कि जूड़ा बना लिया कर, पर नहीं, मेरी सुनती कहाँ है।
नूपुर बाज़ार पहुँच भी नहीं पाई थी कि उसकी चोटी बाइक के पिछले पहिए में चली गई और उसके बाल पहिए में लिपटते चले गए। इससे पहले कि वह कुछ कह पाती, वह बेहोश होकर नीचे गिर पड़ी। मनदीप जल्दी से उसे हॉस्पिटल लेकर भागा। जब नूपुर को होश आया तो उसके पूरे सिर पर पट्टी बंधी थी। उसने अपने खूबसूरत बाल हमेशा के लिए खो दिए थे। समय गुजरता गया, मगर उसके बाल नहीं आए। एक दिन नर्मदा ने कहा,
नूपुर, मैं तेरे लिए विग लाई हूँ। देख तो जरा कितने सुंदर और लंबे बालों वाली विग है, बिल्कुल पहले बालों जैसी।
सच में माँ, लगता है मेरे फिर से पहले जैसे बाल आ गए हों।
तो ठीक है, तू अब ये विग पहनकर तैयार हो जा, शाम को लड़के वाले तुझे देखने आ रहे हैं।
लेकिन मेरे बालों की सच्चाई?
छिपा कर रखना, जब तक तू बताएगी नहीं किसी को पता नहीं चलेगा।
नूपुर को अनुराग और उसका परिवार देखने आया। नूपुर उन्हें बहुत पसंद आ गई। फिर चट मंगनी और पट ब्याह। अनुराग के पूरे मोहल्ले में शोर मच गया।
अरे, शीतल की बहू के बाल तो इतने लंबे हैं कि पूछो ही मत। पता नहीं शीतल कहाँ से ढूंढ कर लाई है लंबे बालों वाली बहू। सब सुन रही हूँ मैं। हाँ ठीक है, लंबे हैं, लेकिन इतने भी नहीं। बाल तो किसी जमाने में मेरे हुआ करते थे। जब मैं चलती थी तो मेरे एजी ओजी मेरे बालों को पकड़कर मेरे पीछे पीछे चलते थे। पर तुम्हें कैसे पता होगा, तुम आजकल की आई हुई हो। हाँ, बहू के बाल ना हुए बवाल हो गए। हाँ।
शीतल को अपनी बहू के बालों की तारीफें सुनते सुनते उससे जलन होने लगी। एक दिन वह नूपुर से बोली,
क्यों सिर पर इतना बोझा लादे घूमती हो? ये बाल कटवा क्यों नहीं देती? ये आपको क्या हो गया है मम्मी जी? सब तो मेरे बालों की तारीफ़ करते हैं। अरे सब कहते हैं कि शीतल की बहू के बाल सन्यासियों जैसे लंबे, रूखे और उलझे से दिखाई पड़ते हैं।
नूपुर मन ही मन हंस पड़ी। वह सोचने लगी,
<laughs> सब तो मेरी विग वाले बालों की तारीफ़ करते हैं तो मम्मी जी मुझसे ऐसी बातें क्यों कर रही हैं? शायद मेरे बालों से मम्मी जी जलती हैं।
अगले दिन नूपुर ने अपनी विग धोकर पहनी। शीतल हैरान थी।
ऐ, ये क्या? आज तो बहू ने बाल धोए हैं, फिर भी पूरे घर में उसका एक बाल भी दिखाई नहीं दिया। बहू, जरा इधर तो आओ, तुमसे कुछ पूछना है। क्या मम्मी जी? ऐसा क्या लगाती हो बालों में जो एक भी बाल नहीं टूटता? मुझे भी बताओ ना। उम्र के साथ बाल भी कमज़ोर हो चुके हैं। मेरा भी मन है कि मेरे बाल भी तुम्हारे जैसे हो जाएँ। लेकिन मम्मी जी, आप तो कह रही थी कि सब मेरे बाल रूखे, उलझे, यहाँ तक कि सन्यासियों के जैसे बताते हैं। फिर आप क्यों चाहती हो कि आपके बाल भी मेरे जैसे ही हो जाएँ? ठीक है, मत बताओ। वैसे भी मुझे कोई शौक नहीं है तुम्हारे जैसे बालों का। हाँ, बस तुम्हारे बाल टूटते नहीं हैं इसीलिए पूछ लिया।
एक दिन शीतल ने सोचा,
देखूँ तो बहू अपने बालों में क्या लगाती है। इसे बहुत घमंड है ना अपने बालों पर। इसे गंजी ना कर दूँ तो मेरा नाम भी शीतल नहीं हाँ।
शीतल ने छिपकर देखा कि नूपुर अपने विग के बालों में सीरम लगा रही है, जिससे उसके बालों में हमेशा चमक बनी रहती है।
ओ, ये बात मैं कहती थी ना कि ये ज़रूर कुछ लगाती है अपने बालों में। अब देखो मैं क्या करती हूँ।
शीतल चुपके से उसके कमरे में गई और उसकी सीरम की बोतल में बाल उड़ाने वाली दवाई मिला दी।
अब आएगा मज़ा। मैं भी देखती हूँ कि कैसे चोटी घुमा घुमा कर चलती है।
एक सप्ताह गुजर गया, लेकिन नूपुर के बाल टस से मस ना हुए। शीतल ने सोचा,
पता नहीं इसके बाल असली हैं या प्लास्टिक के, कुछ असर ही नहीं हुआ।
एक दिन जब एक फूलदान टूट गया तो शीतल चिल्लाई।
हाय, मेरा इतना सुंदर फूलदान तोड़ दिया बहू, क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता? माफ़ करना मम्मी जी, वो चोटी पीछे कर रही थी, मगर वह फूलदान से टकरा गई और ये गिर पड़ा।
एक दिन शीतल ने देखा कि नूपुर अपने बालों में कोई तेल लगा रही है। उसने मन में कहा,
अच्छा, ये तेल भी लगाती है, बड़े नुकसान करती है, मेरा इतना सुंदर फूलदान तोड़ दिया, आज इसका तेल ही बदल देती हूँ।
शीतल ने उसके तेल की शीशी में बालों को चिपकाने के लिए गोंद डाल दी। रात में शीतल के सिर में बहुत तेज दर्द उठा।
हाय मैं मरी, मेरा सिर दर्द से फटा जा रहा है। मम्मी जी जरा रुकिए, मैं आपके सिर की मालिश कर देती हूँ, आपको आराम मिल जाएगा।
शीतल को क्या मालूम था कि वह तेल की वही शीशी उठा लाएगी जिसमें उसने गोंद भरी थी। नूपुर ने शीतल के सिर की मालिश की, लेकिन ये क्या, सिर के दर्द में तो आराम मिला, मगर कुछ देर बाद ही शीतल के सारे बाल चिपक कर कड़क हो गए। शीतल ने हैरानी से पूछा,
बहू, ये क्या हो गया मेरे बालों को? हे भगवान, हाय मेरे बाल, ये तो सारे चिपक गए। कहीं बहू ने अपने वाला तेल तो। आई मम्मी जी। अरे अरे, ये ये आपके बालों में क्या हो गया? मेरे बालों को तुमने ये किस तरह चिपका दिया बहू? आखिर कौन सा तेल डाला है? मम्मी जी, वही तेल जो मैं डालती हूँ। अब जल्दी कुछ कर, नहीं तो मेरे बाल बिगड़ जाएँगे।
नूपुर दौड़ी गई और अपने सिरम की बोतल उठाकर अपनी सास के बालों में लगाने लगी।
थोड़ा सब्र रखिए मम्मी जी, इससे आपके सारे बाल ठीक हो जाएँगे।
लेकिन शीतल के सिर में सिरम लगाते ही सारे बाल टूटकर हाथ में आने लगे। शीतल दौड़ी गई और जल्दी से अपने सिर पर नल खोल लिया। जब उसने आईना देखा तो वह रोने लगी।
<laughs> हे भगवान, मैं तो गंजी हो गई। <laughs> मम्मी जी, ये सब क्या हो गया? मैं तो ये तेल और सीरम रोज लगाती हूँ।
अरे, मुझे क्या पता था कि मैं अपने लिए ही कब्र खोद रही हूँ। मैं तो तुम्हारे बाल खराब करना चाहती थी, लेकिन मैं ही गंजी हो गई। हाय, मुझे मेरी करनी का फल मिल गया। मुझे माफ़ कर देना बहू, अब मैं इस तरह गंजी रहूँगी। लोग मेरा मज़ाक उड़ाएँगे। नहीं, अब मैं ज़िंदा नहीं रहना चाहती।
लेकिन मम्मी जी, आप मेरे बाल क्यों खराब करना चाहती थी?
क्योंकि मैं तुमसे जलती थी। जब भी कोई तुम्हारे बालों की तारीफ़ करता था तो मुझे जलन होती थी। तभी नूपुर ने अपनी सास के सामने अपनी विग उतारते हुए कहा,
ये रहे मेरे बाल। ये मेरे असली बाल नहीं है, ये मेरी विग है। कुछ साल पहले मैंने अपने बालों को हमेशा के लिए खो दिया था, तब से मैं ये विग पहनती हूँ। कहीं आप और अनुराग मुझसे रिश्ता ना तोड़ दे, इसीलिए कभी सच्चाई नहीं बता पाई।
क्या तुम विग पहनती हो? मुझे माफ़ कर दो बहू, मुझसे बड़ी भूल हो गई। आज मैं गंजी होकर तुम्हारी तकलीफ़ समझ सकती हूँ। शीतल और नूपुर ने विग पहनकर शीशे में देखा तो, तो शीतल बहुत खुश हुई। अब दोनों सास बहू के बाल बहुत सुंदर दिखाई दे रहे थे। तुम्हारा शुक्रिया मेरी विग वाली बहू, वरना मैं तो किसी को मुँह दिखाने लायक नहीं रहती।
मुँह नहीं मम्मी जी, सिर दिखाने लायक नहीं रहती। <laughs>
कई बार इंसान अपनी पहचान अपने गाँव या शहर से बनाता है, लेकिन अनोखे लाल एक ऐसा शख्स था जहाँ गाँव को अनोखे लाल के नाम से जाना जाता था। जहाँ बस और रिक्शे वाले सवारी से पूछते थे कि कहाँ जाना है, सवारी कहती, बस वहीं अनोखे लाल के गाँव में उतार देना। हाँ, ऐसा ही था अनोखे लाल। उसके कारनामे दुनिया से अलग होते थे, इसीलिए वह अनोखा था।
अनोखे की पत्नी छाया अंदर से चिल्लाती हुई बाहर आई और बोली,
अब ये क्या करने लगे तुम?
अरे देख नहीं रही, पानी में पकौड़ियाँ तल रहा हूँ। तुम भी ना जानबूझकर उल्टे सीधे सवाल करती हो।
हाँ, मैं तो उल्टे सवाल करती हूँ। कह दो ना कि मेरी खोपड़ी ही उल्टी है, या कह दो कि उल्टी खोपड़ी वालों ने मुझे आपके पल्ले बाँध दिया। हाँ।
तुम्हारी यही अदा तो मारे डालती है। एक बात कही नहीं कि फिर तो वो सुनाती हो कि दिल करता है कलेजा ही निकाल दूँ।
तो मैंने क्या गलत पूछा? खौलते पानी में पकौड़ियाँ डालते देखा तो पूछ लिया।
तो मैंने भी यही कहा कि पानी में पकौड़ियाँ तल रहा हूँ। जरा चक्कर बताओ ना, कैसी बनी है।
हम्म, सच में बहुत ही स्वादिष्ट हैं, इसीलिए तो ये गाँव तुम्हारे नाम से प्रसिद्ध है। लेकिन पानी में पकौड़ी, ये ख्याल कैसे दिमाग में आया?
थोड़ा दिमाग लगाया, ना तो महँगे तेल की ज़रूरत और ना सेहत के साथ खिलवाड़, और एकदम पौष्टिक।
अनोखे लाल को हमेशा कुछ अलग करने की तलब रहती थी। वैसे तो वह ठेले पर हलवा पराठा बनाकर बेचता था, जिसको ग्राहक बड़े चाव से खाते थे। एक दिन अनोखे लाल रात में सोया हुआ था, तभी बाहर से राजू ने आवाज़ दी।
अनोखे, जल्दी दरवाज़ा खोलो, गाँव में चोर घुस आए हैं, कोई तरकीब निकालो कि वो पकड़े जाए।
अनोखे ने दरवाज़ा खोलकर कहा,
अपनी जान जोखिम में डाल सकते हो?
आ, कैसा जोखिम?
आओ मेरे साथ, चोरों के पास चलते हैं।
चोरों के पास? ना बाबा ना ना, मुझे कुछ हो गया तो।
अच्छा मेरे आगे पीछे तो जैसे कोई है ही नहीं। चलो भी यार, तुम्हारे साथ अनोखे लाल है, फिर चिंता की क्या बात?
अनोखे लाल राजू के साथ वहाँ एक दीवार के पीछे छिपकर खड़ा हो गया, जहाँ से चोरों को निकलकर जाना था। अनोखे ने राजू से कहा,
अरे सुन राजू, क्या तुझे पता है कि अनोखे के भंडार घर में एक किलो सोना और पाँच किलो चांदी रखी है?
हाँ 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 मुझे पता है।
अरे, मैं भी कितनी ज़ोर से बोल रहा हूँ। अरे, कहीं कोई सुन ना ले। चल तो कल रात अनोखे के घर में चोरी करते हैं।
हाँ हाँ ठीक है, जैसा तुम कहो।
उनकी बातें सुनकर चोर अनोखे के घर में चोरी करने दौड़ पड़े। पीछे से अनोखे भी पहुँच गया। वो चोर भंडार घर में माल ढूंढ ही रहे थे कि अनोखे ने बाहर से दरवाज़ा बंद कर दिया और पुलिस बुला ली। चोर पकड़े गए और गाँव में अनोखे की बहादुरी की तारीफ़ होने लगी। अनोखे ऐसे ही काम करता था। एक दिन छाया ने कहा,
ये चोर उचक्कों को पकड़ने के अलावा कुछ और भी सोच लिया करो।
तुम्हें सोचता तो हूँ भगवान, तुम्हारे सिवा और क्या सोचूं, तुम ही बता दो।
ऐसी बातें तो तुमसे खूब करा लो। जानते हो, चारू की दो महीने की फ़ीस नहीं गई और डुग्गू का भी क्रिकेट एकेडमी में दाखिला होना है। रसोई में सिलेंडर भी खत्म हो गया है। ऊपर से कल मेरी बहन अनीता भी आ रही है।
ये क्यों नहीं कहती मेरी साली आ रही है?
वो आए घर हमारे, खुदा की फितरत।
जब देखो मस्ती छाई रहती है, जरा भी चिंता नहीं। घर में एक भी टका नहीं है। वो चार साल बाद मेरे घर आएँगे, क्या खिलाऊं, क्या करूँ, कुछ समझ ही नहीं आ रहा।
हँसी मज़ाक एक तरफ़, परेशान तो अनोखे भी था। उसका काम मंदा चल रहा था। आजकल के बच्चे मीठा और तला हुआ बहुत कम खाते हैं, इसलिए ये काम बंद करके वह कुछ नया करने की जुगत लगा रहा था। लेकिन ये क्या हुआ? अनीता कल आने वाली थी, वह तो एक दिन पहले ही आ गई। छाया ने कहा,
तुम तो आज आ गई, कम से कम बताना तो चाहिए था। सुनो जी, जरा उधर तो चलना।
बोलो, क्या बात है?
क्या करूँ अब, शादी के बाद पहली बार पति के साथ आई है। रसोई में सिलेंडर खत्म है, रसोई के डिब्बे भी हड़ताल पर बैठे हैं। कब से कह रही हूँ कि कुछ और काम देख लो, मगर फुर्सत कहाँ। बस गाँव में खुद को अनोखा साबित करना ही तुम्हारा उद्देश्य है। अब अनीता और उसके पति के सामने क्या इज़्ज़त रह जाएगी हमारी।
तुम तो अपने रिश्तेदारों के लिए मेरे सिर पर बैठने को उतारू हो जाती हो। रुको जरा मैं सिलेंडर का इंतज़ाम करता हूँ। और वो राशन वाले चावल है ना, उन्हें भिगो दो। आज अनोखे अपनी साली को कुछ गजब ही खिलाएगा।
वह सिलेंडर लेने पहुँचा तो वितरण का समय खत्म हो गया और वह बिना सिलेंडर लिए वापस घर आ गया। मोहल्ले पड़ोस में अधिकतर मिट्टी के चूल्हे जलते थे, इसलिए वहाँ से भी इंतज़ाम नहीं हो सका। घर आकर अनोखे ने छाया से कहा,
आज अपनी साली को अपने हाथ का बना डोसा खिलाता हूँ। दाल तो है, जरा तुम चूल्हे पर सांभर पका लो।
बारिश के दिनों में चूल्हा, लगता है गैस नहीं मिली। सांबर तो ठीक है, लेकिन चूल्हे पर डोसा कैसे बनाओगे? धुएँ से हालत खराब हो जाएगी। अरे वाह, डोसा! मुझे तो डोसा बहुत पसंद है। डोसा एक तरफ़ और फाइव स्टार होटल का खाना एक तरफ़। मैं तो अपने अनोखे जीजा जी के हाथ का डोसा ही खाऊँगी।
छाया ने राहत की सांस ली कि कम से कम उसकी बहन ये तो नहीं कहेगी कि बड़ी बहन ने डोसा खिलाकर रफा दफ़ा कर दिया। अनोखे ने सोच समझकर अपना दिमाग चलाया और स्त्री गर्म होने के लिए रख दी। छाया चूल्हे पर सांभर बना चुकी थी। तब तक अनोखे ने डोसे का सामान तैयार कर लिया। अनीता ने पूछा,
जीजा जी, ये स्त्री का क्या करोगे?
तुम्हारे लिए डोसा बनाऊँगा।
स्त्री पर डोसा?
हाँ स्त्री पर डोसा। अरे मेरी साली स्पेशल है तो उसके लिए डोसा भी स्पेशल ही बनेगा।
अब अनोखे स्त्री पर डोसा बनाता गया और सब लोग खाते गए। अनीता और उसके पति ने स्त्री के डोसा की जमकर तारीफ़ की। अनीता बोली,
जीजा जी, ऐसा डोसा तो हमने ज़िंदगी में कभी नहीं खाया। हाँ।
अरे खाया कैसे होगा, जब आज तक किसी ने मेरे सिवा बनाया ही नहीं।
शाम तक वो दोनों वापस चले गए। छाया ने कहा,
मैं तो कहती हूँ कि यह हलवा पराठा छोड़ स्त्री पर डोसा ही बनाकर बेचना शुरू कर दो हाँ। लागत कम और स्वाद ज़्यादा। वैसे भी घर में राशन के चावल तो हर महीने आ ही जाते हैं।
हम्म लगता है मेरे साथ रहकर तुम्हारे दिमाग का सिस्टम भी तेज चलने लगा है। आखिर अनोखी की बीवी हो।
रहने दो, इतना दिमाग है मुझमें। अब मेरी छोड़ो और स्त्री डोसा के काम में ध्यान दो हाँ।
हाँ वही सोच रहा हूँ। बाकी सामान की तो ज़रूरत नहीं है, वो घर में इस्तेमाल कर लेना। लेकिन अभी सूजी बहुत बची है। पहले इस सूजी का ही डोसा बनाता हूँ। ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी और डोसा खास्ता भी बनेगा।
अगले दिन अनोखे ने अपना स्त्री डोसे का सामान जमा लिया। सांबर और चटनी वह घर से बनाकर ले आया था। उधर से गुजरते हुए लोगों ने पूछा,
अरे भाई अनोखे, ये क्या कर रहे हो आज? ये स्त्री उल्टी क्यों रखी हुई है आज ठेले पर? लगता है फिर कुछ नया करने वाले हो।
हाँ भाई, आज स्त्री डोसा बना रहा हूँ। बहुत समय हो गया, ग्राहक मीठे से ऊब गए हैं, इसलिए आज कुछ तीखा शुरू किया है। आओ, तुम भी खाओ और स्वाद लगे तो ये खबर गाँव में आग की तरह फैला दो कि अनोखे ने सड़क पर स्त्री डोसा का काम शुरू किया है।
उन लोगों ने खाया तो बस खाते ही चले गए और बहुत तारीफ़ भी करी। शाम तक आसपास के गाँवों में ये खबर फैल गई। वैसे भी उसने ठेला वहाँ लगाया जहाँ सड़क पर बस और रिक्शों से सवारी उतरती थी। आते जाते लोग सभी लोग स्त्री डोसा खाने लगे और वह सड़क स्त्री डोसा बनाने वाले के नाम से मशहूर हो गया।